हाश्टाग अभीशा पांस का तूटेगा दिल क्योंकि अभिशेक मलहान ने अपने और मनीशा रानी के रिष्टे को लेकर कह दी है कुछ ऐसी बाते कर दिया है कुछ ऐसा खुलासा जिसके बाद शायद आप सब का तूटेगा दिल वैसे तो आईए जानते हैं आकरकार हॉस्पिटल से सीधे डिस्चार्ज होने के बाद अभिशेक मलहान और फुकरा इंसान ने अपने बिग बॉस OTT सीजन टू की जर्नी को लेकर और मनीशा के बॉर्ण को लेकर क्या कुछ कहा है वैल यह मोमेंट तब था जब फुकरा इंसान हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होकर पहली बार पैपराजीज के साब ने स्पोट हुए जहां पैपराजीज ने सवालों के घेरे में फुकरा इंसान को खड़ा कर दिया सबसे पहले उनसे बिग बॉस की जर्णी के बारे में पूछा गया जिस पर वो काफी जादा खुशी इजहार करते में नजराए कि वो काफी खुश है कि उन्हें इतना वोट और सपोर्ट मिला और वहीं सेकंड क्वेशन पूछा गया हैश्टाग अभीशा को लेकर तो उन्होंने मनीशा रानी की जम कर तारीफे की और बताया कि मनीशा जबरदस प्लेयर रही है काफी स्ट्रॉंग इंटस्टन रही है एंट फक्ट उनके और अभीशेख की दोस्ती सबसे बेस्ट रही है और दोनों के बीच का बॉन्ड बहुत अच्छा है मनीशा बहुत लिए डिंपल मलहान और अभिशेक मलहान की मॉम से कि आगरकार क्या वो मनीशा में अपनी बहू की क्वालिटीज देखती है या नहीं जिस पर उनकी मॉम तो हस्ती नहीं लेकिन यहां भी शेक मलहान ने पहले ही कनफर्म कर दिया कि वो मेरी बहन है जिस पर यहां उनकी मॉम भी यही कहा कि अभिशेक मलहान ने तो पहले ही उसे बहन बना लिया है तो इसके आगे कुछ कहना ही नहीं है जिस पर प्याप राजीज यह कहते नजर आए कि रिष्टों को बदलने में कोई वक्त नहीं लगता जिस पर अभिशेक मलहान ने कहा कि वेल्विट बॉस के घर क के रिष्ट को कॉंस्टेंट रखना चाहिए ना की बदलना चाहिए और ना मैं आगे चलकर इसे बदलूंगा यानि कि अभिशेक मलहान ने ओपनली भी सब के सामने मनीशा रानी को बेहन करार दे दिया है तो ऐसे में अभीशा फैंस जहां भी शेक और मनीशा को कनेक्ट करके कहीं ना कहीं इन दोनों के बॉंड को क्रियेट करनी की कोशिश करते थे तो वेल गाईज आप सभी को बता दू कि आम डाम शूर इस वेल रियाक्शन के बाद आप सभी का टुटा होगा दिल तो आप सभी को बता दू कि बेसिकली अभिशेक मलहान ने ओपनली मनीशा रानी को accept कर लिया है as a sister लेकिन दोनों के बीच उससे जादा कुछ भी नहीं है अब वैसे आप बताएं कि आकरकार अभिशेक मलहान के इन स्टेट्मेंट्स पर क्या कुछ है आपके रियाक्शन वेल डू लैट इस तो यूर रियाक्शन अन्दर कमेंट सेक्शन